नमस्कार, मैं प्रिया, साप्ताहिक रोजगार समाचार में आपका स्वागत है। आज साप्ताहिक रोजगार समाचार में हम बात करेंगे R S M S S B, N S U T, D S R V S, C G P S C, T P S C, N E R, B L W, S C T I M S, O P S C और इंडिया पोस्ट की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। सबसे पहले अब हम बात करेंगे Rajasthan subordinate and ministerial services selection board R S M S S B की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है laboratory assistant. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या एक हजार बारह है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू माइक्रोबायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी या बायोकेमिस्ट्री या फिजिक्स या केमिस्ट्री या बायोलॉजी या मैथमेटिक्स या जियोग्राफी या होम साइंस में। वहीं उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से चालीस साल तय की गई है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो you are, O B C, E W S को चार सौ पचास रुपए, O B C, N C L, M B C को तीन सौ पचास रुपए, S C S T, B P L को ढाई सौ रुपए देने होंगे। आखिरी तारीख तेईस अप्रैल दो हजार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Netaji Subhash university of technology N S U T Delhi की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है professor, assistant professor, associate professor. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या एक सौ बावन है। जहां तक सब्जेक्ट या फैकल्टी की बात है तो इसमें architecture, computer science and engineering, electrical engineering, information technology, management, mathematics, physics, chemistry, innovation and entrepreneurship, venture development है। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो post graduate degree relevant subject में न्यूनतम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ और नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट या इसके समकक्ष एग्जाम क्वालिफाइड होना और P H D relevant subject में होना जरूरी है। उम्र सीमा की बात करें तो अलग अलग पदों के लिए अलग अलग अधिकतम आयु सीमा निर्धारित है, जिसमें असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अधिकतम आयु पैंतीस साल, एसोसिएट प्रोफेसर के लिए अधिकतम पचास साल और प्रोफेसर के लिए अधिकतम आयु सीमा पचपन साल निर्धारित की गई है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो you are, E B C, O B C को दो हजार रुपए, S C S T, P W D को एक हजार रुपए देने होंगे। आखिरी तारीख पच्चीस अप्रैल दो हजार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot N S I T dot A C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे राजस्थान डिजिटल शिक्षा एंड रोजगार विकास संस्थान की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है data entry operator, office assistant, content writer. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या तीन सौ चालीस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू या ग्रेजुएशन और डिप्लोमा कंप्यूटर एप्लीकेशन में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से पैंतीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो you are, O B C, E W S को पांच सौ रुपए, S C S T P H को तीन सौ रुपए देने होंगे। आखिरी तारीख चौबीस अप्रैल दो हजार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot D S R V S India dot A C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Chhattisgarh public service commission C G P S C की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है scientific officer. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या तेईस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास मास्टर्स डिग्री बायोलॉजी में या बॉटनी में या फॉरेंसिक साइंस में या माइक्रोबायोलॉजी में या बायोकेमिस्ट्री में या एंथ्रोपोलॉजी में या फिजिक्स में या इलेक्ट्रॉनिक्स में या केमिस्ट्री में या टॉक्सिकोलॉजी में और दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो इक्कीस से तैंतीस साल के अभ्यर्थी इन पदों के लिए योग्य माने जाएंगे।
वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो S C S T O B C category जो सिर्फ छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं उन्हें तीन सौ रुपए और बाकी सभी श्रेणी के लोगों को चार सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख तीस अप्रैल दो हजार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot P S C dot C G dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे Tripura public service commission T P S C की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है supervisor. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या छत्तीस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास ग्रेजुएशन की डिग्री होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से चालीस साल है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर के लिए दो सौ रुपए, S C S T B P L card holder और पीएच के लिए एक सौ पचास रुपए है। आखिरी तारीख पच्चीस अप्रैल दो हजार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot T P S C dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे गोरखपुर की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है ग्रुप सी पोस्ट, जो कि सिर्फ स्पोर्ट्स पर्सन के लिए है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या इक्कीस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों का टेन प्लस टू पास होना अनिवार्य है। अठारह से पच्चीस साल के अभ्यर्थी इन पदों के लिए योग्य माने जाएंगे। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो S C S T, E X S M, P W B D, E B C female के लिए ढाई सौ रुपए और बाकी सभी श्रेणी के लोगों के लिए पांच सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख पच्चीस अप्रैल दो हजार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप N E R dot Indian railways dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Chhattisgarh public service commission C G P S C की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है homeopathic medical officer. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या बीस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास ग्रेजुएशन होम्योपैथी में इंटर्नशिप के साथ या फिर चार साल का डिप्लोमा होम्योपैथी में दो साल के वर्किंग एक्सपीरियंस के साथ होना जरूरी है। उम्र सीमा की बात करें तो बाईस से तीस साल के अभ्यर्थी इन पदों के लिए योग्य माने जाएंगे। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो S C S T O B C जो छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं तीन सौ रुपए और बाकी सभी श्रेणी के लोगों को चार सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख तीस अप्रैल दो हजार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot P C S dot C G dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे Rajasthan subordinate and ministerial service selection board R S M S S B की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है housekeeper. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या तैंतीस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू और डिप्लोमा हाउसकीपिंग में और ग्रेजुएशन और post graduation diploma hotel management और केटरिंग में होना जरूरी है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से चालीस साल है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर के लिए चार सौ पचास रुपए, O B C, N C L, E W S के लिए तीन सौ पचास रुपए, S C S T P H के लिए दो सौ पचास रुपए है। आखिरी तारीख चार मई दो हजार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे Banaras locomotive works B L W Varanasi की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है act apprentice I T I and non I T I. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या तीन सौ चौहत्तर है। जहां तक ट्रेड की बात है तो इसमें fitter, carpenter, painter, machinist, welder और इलेक्ट्रीशियन है। वहीं शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों का कक्षा दसवीं पास होना और I T I पचास प्रतिशत अंकों के साथ होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो न्यूनतम पंद्रह और अधिकतम चौबीस साल है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर ओबीसी के लिए सौ रुपए, S C S T P H महिला के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं है।
आखिरी तारीख छब्बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot B L W dot Indian railways dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे Shri Chitra Tirunal Institute of Medical Sciences Thiruvananthapuram की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है nursing officer, technical assistant, speech therapist, social worker, medical record assistant. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या तिरपन है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास डिप्लोमा या बी एस सी या एम एस सी या एम एस डब्ल्यू या डी एम एल टी या बी एस सी नर्सिंग या फिर बी एल एस सी में डिग्री होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अधिकतम तीस साल है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो S C, S T, P H और महिलाओं के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं है। बाकी सभी श्रेणी के लोगों के लिए पांच सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में आपको जमा करने होंगे। आखिरी तारीख बाईस अप्रैल दो हज़ार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot S C T I M S T dot A C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Odisha Public Service Commission O P S C की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है assistant fisheries officer. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या एक सौ सतहत्तर है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास बैचलर्स ऑफ फिशरीज साइंस में डिग्री होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो इक्कीस से अड़तीस साल के अभ्यर्थी इन पदों के लिए योग्य माने जाएंगे। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो एस सी एस टी जो ओडिशा के रहने वाले हैं और पी डब्ल्यू बी डी को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। बाकी सभी श्रेणी के लोगों को पांच सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख चार मई दो हजार बाईस है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot O P S C dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे mail motor service under department of India post Kolkata की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है staff car driver. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या अट्ठाईस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों का कक्षा दसवीं पास होना और उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस का होना जरूरी है। उम्र सीमा की बात करें तो अधिकतम छप्पन साल के अभ्यर्थी इन पदों के लिए योग्य माने जाएंगे। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आखिरी तारीख सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक आधिकारिक website W W W dot India post dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि इन पदों के लिए आपको कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। इसके साथ ही साप्ताहिक रोजगार समाचार में आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।